Hello friends, welcome to my channel. और आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे। आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये एक तेल का जो बॉटल है वो खाली होने के बाद उसको मैंने कैसे यूज़ किया है प्लांट्स को शावरिंग कराने के लिए। तो ये कैसे बनाया उसी के ऊपर ये वीडियो है। तो ये देखिए, ये मेरे पास पाँच लीटर वाला भी है एक और ये दो लीटर का है। तो मैं आपको दो लीटर वाले से करके बता रही हूँ। तो ये दो लीटर का डब्बा है और एक ये पाइप का छोटा सा टुकड़ा लिया है मैंने। तो आप भी इस तरीके से घर में बना सकते हैं। और ये shower है फ्रेंड्स, ये मार्केट में मिल जाता है आसानी से। प्लास्टिक के जो सामान बेचते हैं उनकी दुकान पे आपको मिल जाएगा, बीस रुपये के आसपास ये है। और ये देखिए, चिपकाने के लिए आप जो है ये बॉन्ड मैंने यूज़ किया है और आप कोई भी और चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, एल्फी वगैरह। तो ये देखिए, इसके लिए क्या करना है, इसका जो ढक्कन है वो मैंने अलग हटा लिया है और इस ढक्कन में पाइप का जो निशान है वो मैं ड्रॉ करूँगी और उसी के अकॉर्डिंग इसमें हम कट लगाएँगे ताकि ये पाइप जो है इसके अंदर फिट हो सके और इसी पाइप पे हम वो shower जो है वो फिट करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से मैं इसको रख के और निशान लगा लेती हूँ। और आप मार्कर से किसी से भी इसको ऐसे ड्रॉ कर लीजिए ताकि आप एक्स्ट्रा होल ना करें, सिर्फ उतना ही करें जितना कि पाइप का हमारा निशान है। और ये काम बहुत सावधानी से कीजिएगा फ्रेंड्स। आप कोई भी चीज़ गर्म करके, और ये लोहे की रॉड है मेरे पास एक, उसको मैंने गर्म करके और उससे इस छेद को मैं बड़ा कर लूँगी। तो इस तरीके से देखिए, ये गर्म कर लिया है और इस छेद को बड़ी सावधानी से हमें बड़ा करना है ताकि वो पाइप इसमें फिट हो सके। तो ये छेद तैयार हो चुका है। अब इसके भी देखिए जो बॉक्स है इसमें भी हमें करना होगा, क्योंकि ये जो डब्बा है इसमें जब हम पानी भरेंगे तो हवा पास होगी तभी उस shower में से और अच्छे से पानी निकलेगा। तो उसके लिए भी मैंने पहले इसे गर्म करके और ये देखिए इस साइड इसको छेद करती हूँ। तो जो छेद कर रही हूँ ये थोड़ा सा ऊंचाई में लीजिएगा फ्रेंड्स, ज़्यादा नीचे ले लेंगे तो जैसे ही आप पानी भरेंगे और उसी लेवल पे आप पानी भर पाएंगे और पानी बाहर आने लगेगा। तो अगर आप ऊंचाई पे लेंगे तो इसमें ज़्यादा पानी भर सकेंगे। तो इस तरीके से इसमें भी मैं छेद कर लेती हूँ। ये देखिए, इस तरीके से इसमें भी मैंने सारे छोटे-छोटे छेद कर लिए और छोटे-छोटे करने के बाद इनको सबको मिक्स करके एक बड़ा सा होल कर दूंगी ताकि यहाँ से हवा पास हो सके जब मैं पानी दूँ प्लांट्स को। तो ये इस टाइप का बन जाएगा कि जब मैं प्लांट्स को पानी दूंगी तो बहुत अच्छे से इसमें शावरिंग होगी फ्रेंड्स। आप ये पाइप के आगे भी फिट कर सकते हैं, जो इसका shower है ये मार्केट में मिलता है, ये पाइप के आगे लगाने का भी होता है। तो अगर आप अपने प्लांट्स को पानी देना चाहते हैं जो ज़्यादा हाइट पे हैं और उनको नहलाना है तो आप पाइप के आगे भी लगा के कर सकते हैं। पर कुछ ऐसे पौधे होते हैं जो छोटे होते हैं जिनको पाइप से हम ज़्यादा पानी नहीं दे सकते, तो उनके लिए ये आप देखिए काम करेगा। तो मैंने ये छोटा ही ले लिया है और ये देखिए इसमें अब हम ये पाइप का टुकड़ा फिट करेंगे। तो ये पाइप का टुकड़ा मैंने काट के इसमें फिट कर लिया है। अगर गलती से ये छेद आपसे ज़्यादा बड़ा हो जाता है तो आप हॉट ग्लू गन जो है वो भी यूज़ करके चिपका सकते हैं वो पोर्शन, ताकि उसमें से पानी लीकेज ना हो। अब मैं इसे सही से कट किया है, थोड़ा टाइट ही है बल्कि ये, तो इसमें इसको फिट करने के बाद में इसको चिपका देती हूँ ताकि ये पाइप जो है बार-बार बाहर ना निकले आसानी से खींचने पर, तो ये इसमें फिक्स हो जाएगी। तो इस तरीके से करके और अब इसमें ये जो shower है ये इसमें ऐड कर देते हैं। ये बहुत आसानी से लग जाता है और बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। आप चाहें तो इसे दोबारा कहीं और भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस इसे हमने इस तरह लगा दिया है, चिपकाया नहीं है।
और ये ढक्कन इस पर लगा लेंगे और इसमें पानी भर लेंगे। तो ये देखिए हमारा घर में ही तैयार हो चुका है ऐसा shower, जो ज़्यादा कुछ पैसे भी नहीं लगे हमारे और हमारे प्लांट्स के लिए अच्छी शावरिंग करने के लिए तैयार है। पर इसमें आपको ये चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि ये छेद होना चाहिए फ्रेंड्स, तभी पानी जो है वो आप दे पाएंगे, वरना पानी जो है इसमें से नहीं निकलेगा जब तक हवा पास नहीं होगी। तो एक तो इस तरीके से है फ्रेंड्स जो आप बना सकते हैं, इसके लिए थोड़ा सा सामान आपको मार्केट से लाना पड़ेगा। और एक आइडिया मैं आपके साथ और शेयर करूंगी जिसमें कि आपको मार्केट से कुछ भी और नहीं लाना है। तो आप देखिए ये जो इस टाइप का बना है, इससे शावरिंग करके मैं आपको दिखा देती हूँ कि प्लांट्स को अगर नहलाएंगे तो इससे कैसा लगेगा। और इसमें यह है कि पानी का लेवल जब ज़्यादा रहेगा तो बहुत अच्छी धार निकलती है फ्रेंड्स, और जैसे ही लेवल कम हो जाएगा तो उसके बाद ये थोड़ा कम हो जाएगा। तो आप इस चीज़ के लिए परेशान ना हो। आप ये बड़े पाँच लीटर वाले का बनाएंगे तो बड़े प्लांट्स के लिए अच्छा है, और ये छोटे वाला मैंने इसलिए बनाया है ताकि बच्चे भी इसे आराम से उठा सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इससे मैं आपको शावरिंग करके दिखा देती हूँ कितना अच्छे से आप देख रहे हैं इनको, प्लांट्स को आप नहला पा रहे हैं, बहुत अच्छे से शावरिंग हो रही है। तो अब मैं आपको एक दूसरा तरीका और दिखाती हूँ फ्रेंड्स। इसमें क्या है, उसी टाइप का ढक्कन लिया है मैंने और एक ये मोटे वाली सुई है, इसको गर्म करके और इसको इसमें छेद करेंगे। तो इसमें आप जितने भी चाहें उतने छेद कर लीजिए। बारीक बारीक मैं बहुत सारे छेद करूँगी इस पूरे ढक्कन के ऊपर, और उन छेदों से इसको देखिए इस तरीके से सारे में मैं इसमें छेद कर लेती हूँ। और ये देखिए इस तरीके से हो गए हैं, ये ऑटोमेटिक shower बन गया है, कुछ और पैसा भी नहीं लगा है, मार्केट से कुछ भी नहीं लाना हुआ। और इसको उसी गैलन के ऊपर देखिए मैं फिट करके आपको दिखा रही हूँ, और इसमें भी छेद है ताकि हवा पास हो सके। तो इस चीज़ का ज़रूर आपको ध्यान रखना है। और ये देखिए मैं इससे भी आपको शावरिंग करके दिखा देती हूँ, और ये देखिए कितने अच्छे से हो रही है। तो आप ये भी घर में बना सकते हैं अपने प्लांट्स को नहलाने के लिए, ताकि मग्गे से पानी देते हैं तो वो जो मिट्टी एक जगह से कटाव हो जाती है वो भी नहीं होती और प्लांट्स बहुत अच्छे से नहा लेते हैं। तो ये अगर आपको अच्छा लगा है फ्रेंड ये वाला आइडिया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पे अभी नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेके, तब तक के लिए बाय।